जय बजरंगबली। hanuman chalisa के साथ करेंगे sunderkand ka paath तो मिलेगा ज़्यादा लाभ, और कौन से समय करें तो मिले उचित लाभ, जानिए। भक्तों द्वारा हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए अमूमन hanuman chalisa ka paath किया जाता है। hanuman chalisa बड़े बूढ़ों से लेकर बच्चों तक को जल्दी याद हो जाता है, लेकिन hanuman chalisa के अलावा यदि आप sunderkand पाठ के लाभ जान लेंगे तो इसे रोजाना करना पसंद करेंगे। हिंदू धर्म की प्रसिद्ध मान्यता है कि अनुसार sunderkand ka paath करने वाले भक्त को मनोकामना जल्द पूर्ण हो जाती है। sunderkand पाठ का महत्व जहां एक और पूर्ण रामचरितमानस में भगवान के गुणों को दर्शाया गया है, उनकी महिमा बताई गई है, लेकिन दूसरी ओर रामचरितमानस के sunderkand की katha सबसे अलग है। इसमें भगवान राम के गुणों को नहीं बल्कि उनके भक्त के गुणों और उसकी विजय की बात बताई गई है। sunderkand ka paath करने वाले भक्त को हनुमान जी बल प्राप्त प्रदान करते हैं। उसके आसपास भी नकारात्मक शक्ति भटक नहीं सकती। इस तरह की शक्ति प्राप्त करता है वह भक्त। यह भी माना जाता है कि जब भक्त का आत्मविश्वास कम हो जाए या जीवन में कोई काम ना बन रहा हो तो sunderkand ka paath करने से सभी काम अपने आप ही बनने लगते हैं। शास्त्रीयता मान्यता है, किंतु केवल शास्त्रीय मान्यताओं ने ही नहीं, विज्ञान ने भी sunderkand के पाठ के महत्व को समझाया है। विभिन्न मनोवैज्ञानिकों की राय में sunderkand ka paath भक्त के आत्मविश्वास और इच्छा शक्ति को बढ़ाता है। sunderkand पाठ का अर्थ, इस पाठ की एक एक पंक्ति और उससे जुड़ा अर्थ भक्त को जीवन में कभी ना हार मानने की सीख प्रदान करता है। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार किसी बड़ी परीक्षा में सफल होना हो तो परीक्षा से, से पहले sunderkand ka paath अवश्य करना चाहिए। sunderkand ka paath यदि संभव हो तो विद्यार्थियों को इसका पाठ करना चाहिए। यह पाठ उनके भीतर आत्मविश्वास को जगाएगा और उन्हें सफलता की ओर करीब ले जाएगा। सफलता के सूत्र आपको शायद मालूम ना हो, लेकिन यदि आप sunderkand के पाठ की पंक्तियों के अर्थ जानोगे तो आपको यह मालूम होगा कि इसमें जीवन की सफलता के सूत्र भी बताए गए हैं। सफल जीवन के मंत्र, यह सूत्र यदि व्यक्ति अपने जीवन पर अमल करे तो उसे सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। इसीलिए यह राय दी जाती है कि यदि रामचरितमानस का पूर्ण पाठ कोई ना कर पाए तो कम से कम sunderkand ka paath अवश्य कर लेना चाहिए। sunderkand ka paath ऐसी मान्यता है कि हनुमान जी से जुड़ी कोई जी से जुड़ी कोई भी मंत्र या पाठ अन्य किसी भी मंत्र से अधिक शक्तिशाली होता है।
हनुमान जी अपने भक्तों को उनकी उपासना के फल में बल और शक्ति प्रदान करते हैं। यह भी कहा जाता है कि घर पर जब रामायण पाठ रखा जाए तो उस पूर्ण पाठ में से sunderkand ka paath घर के किसी एक सदस्य को ही करना चाहिए। इससे घर में सकारात्मक शक्तियों का प्रवाह होता है। ज्योतिष के लाभ। ज्योतिष के नजरिए से यदि देखा जाए तो यह पाठ घर के सभी सदस्यों के ऊपर मंडरा रहे अशुभ ग्रहों से छुटकारा दिलाता है। यदि स्वयं ये पाठ ना कर सके तो कम से कम घर के सभी सदस्यों को ये पाठ सुनना जरूर चाहिए। सुन्दरकांड का पाठ अशुभ ग्रहों के दोष को दूर करने में लाभकारी है। सुन्दरकांड का पाठ। जय बजरंगबली।